हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल FiLmY ReAcTiON में। तो कैसे आप सब, उम्मीद आप लोग अच्छे होंगे। मैं बिल्कुल अच्छी हूँ आप लोगों की दुआ से। तो दोस्तों आज जिस वीडियो का मैं reaction लेके आई हूँ वो है पावर स्टार pawan singh का पॉडकास्ट इंटरव्यू जो शुभांकर मिश्रा के चैनल पे है। तो उसका एक पार्ट मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आए हैं कि सेकंड पार्ट भी लेके आए, तो आप लोगों की कमेंट के सजेशन पे मैं सेकंड पार्ट भी लेके आ गई हूँ। आज वीडियो मैं थोड़ी छोटी बना पाऊँगी क्योंकि आज मेरी तबीयत बहुत बहुत ही ज़्यादा ख़राब सी हो रही है, मतलब बोला नहीं जा रहा, लेकिन आप लोगों की कमेंट इतनी थी तो मैंने सोचा कि एक पार्ट तो मैं ले आती हूँ, बेशक छोटा ले आऊँ लेकिन ले आती हूँ। कोशिश करूँ बड़ा पार्ट करने की, अगर हिम्मत रही तो ज़रूर करूँगी, अगर हिम्मत नहीं रही तो I am so sorry for that. तो जल्दी जल्दी हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं, एंजॉय करते हैं, इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
इसके बावजूद भी सर मुझे ऑफर की कमी नहीं थी। पवन जी कहाँ से चाहते हैं, कैसे चाहते हैं? मैंने बोला नहीं सर, मैं निर्दलीय ही चुनाव लड़ूंगा। और मेरे परिवार से मेरे दोस्तों ने शेयर किया कि भैया आपको काराकाट से चुनाव लड़ना है। मैंने बोला क्यों? आरा के बगल में ही है सर काराकाट, सटा हुआ ही बोल सकते हैं। बोले सब कि भैया यही एक आपके गांव के इर्द गिर्द में यही एक क्षेत्र ऐसा है जहां पे सब लोग अपना काम साधने के लिए आते हैं, कामयाबी पाने के बाद यहाँ फिर कोई मुड़ के देखता नहीं है, यहाँ कोई विकास का काम नहीं हुआ है। मैंने बोला ठीक, डन, मैं यहीं से लड़ूंगा। आज हमारी जनता के आशीर्वाद से जब काराकाट से चुनाव pawan singh निर्दलीय लड़ रहा था तो चर्चाएं कितनी थी, हवा कैसा था, ना ये आपसे छुपा है, ना हमारी जनता से छुपा है, ना हमसे छुपा है।
मतलब आप भले नहीं जीते लेकिन बीजेपी के तीन नेता हार गए अगल बगल मिला के, और अभी भी इस पर चर्चा होती है। लेकिन मैं आपको एक इंटरनल बात बताता हूँ। हमारे पास जो बातचीत हुई उसमें एक बड़े नेता हैं, उनसे हमने ऑफ the record सवाल पूछा, मैं नाम नहीं लूंगा, कि pawan singh का टिकट क्यों कट गया या pawan singh क्यों नहीं बीजेपी में इतना एक्टिव हो रहे हैं। कहे यार स्टार बड़ा है लेकिन आदमी बढ़िया नहीं है और महिलाओं का वोट नहीं, उसे पसंद नहीं करते। हमने कहा लेकिन फैन फॉलोइंग इतनी बड़ी है। फिर किसी ने दूसरे ने हमसे कहा कि एक बड़े स्टार हैं जो आपकी इंडस्ट्री से आते हैं, वो शायद नहीं चाहते थे कि pawan singh भी आगे बढ़े। ऐसा किसी ने कहा, कितना सच कितना फसाना वो हम आप पर जनता पर छोड़ते हैं।
सर
तो बुखार सही है?
मैं, मुझे जो पौने तीन लाख वोट आया है, उसमें हमारी माताएं बहनें कितना आशीर्वाद के रूप में पवन को वोट दी हैं, इसका कोई कल्पना नहीं कर सकता है। और बाकी किसने बोला कि pawan singh ठीक है, स्टार है, बट इंसान अच्छा नहीं है। फिर दूसरे किसी ने बोला कि क्या है, क्या है, क्या नहीं है। तो चलिए सर,
तो आपके मन में नहीं आता कि मनोज जी, रवि जी, निरहुआ जी सब आगे गए एक ही पार्टी में, pawan singh को 19 में भी रोक दिया, pawan singh को 24 में भी रोक दिया, कौन सा ऐसा अलग काम आप करें जो आपको रोक रहे हैं? या ये डर है कि किसी और का मामला ना बिगड़ जाए?
कुछ चीज़ों को सर समय पे छोड़ देना चाहिए। समय जब आएगा ना, सही समय पे सही जवाब दिया जाएगा।
लेकिन काराकाट वाले हमसे पूछे कि पवन भैया से पूछेगा कि फिर आएंगे,
बिल्कुल आऊँगा, क्यों नहीं आऊँगा।
क्योंकि कई लोगों की शिकायत है कि चुनाव के बाद थोड़ा सा आप गायब हो, फिल्मों में चले गए, वापस भूल गए उनको।
सर क्या है, हम आज के समय में कहाँ बैठे हैं ये हमारी जनता ही बैठाई है।
बिल्कुल।
हिंदी फिल्मों में भी डंका बज रहा है, हिंदी फिल्म भी करने जा रहा हूँ। तो ये सिर्फ और सिर्फ सर bhojpuri के ही दम पे, जनता के ही आशीर्वाद से। आदमी कहीं भी बैठेगा तो आप ही सबके आशीर्वाद से बैठेगा या बैठ रहा है। तो थोड़ा बहुत आपको भी स-, अ, सोचना है भैया कि लइकवा के हम यहाँ से यहाँ बैठाए हैं, तो उधर एक तो हमारी 40 दिन की ही तैयारी थी। तो सर आप सबके आशीर्वाद से जिस कलाकार के जौने पवनवा के बाथरूम जा, जाए के भी समय नहीं के, अगर वो <clears throat> 40 दिन वहाँ 45 दिन समय दिया,
हम्म।
रिजल्ट जो भी आया उस रिजल्ट से मैं बहुत खुश हूँ सर। मेरे मन में कोई मलाल नहीं है, मैं बहुत खुश हूँ, कोई ना प्रेशर है ना टेंशन है, आह बम बम हो। लेकिन सर हम जिसका काम लिए हैं उसका काम तो करना पड़ेगा ना, आखिर कमाओ करब तभी ना आप लोगन के बीच में आई फिर से।
अच्छा, हमने आपको लेके एक पोस्ट डाला था कि pawan singh जी आ रहे हैं, कोई सवाल पूछना तो पूछ लीजिएगा।
हाँ हाँ।
साढ़े पाँच छह हजार कमेंट हमको खाली फेसबुक पे आए, हजारों ट्विटर पे आए, उसमें से 70% कमेंट एक ही आए थे कि चाचा कब बनेंगे। इतना लोग इंटरेस्टेड है आपकी जिंदगी में कि छोटा पवन कब आएगा, छोटा स्टार कब आएगा। ये आपके कट्टर वाले फैन है, ये 70% फैन है ये वाले। आपकी मम्मा अम्मा परेशान नहीं करती है कि बेटा हमरो उम्र हो गया?
ए अम्मा तो भैया रोने लगती है कभी कभी, आंख मेरा भी भर जाता है कभी कभी, ऐसा नहीं है, क्योंकि हर इंसान के जीवन में एक उम्मीद होती है।
हम्म।
खैर कोई बात नहीं, लेकिन वेट करिए, आप सबका आशीर्वाद रहा तो आपका ये बेटा और आपका ये भाई चाचा जरूर बनेगा। हाँ, ऐसा थोड़ी है।
डू यू हैव, आप अपनी पर्सनल लाइफ से खुश हो? क्योंकि एक स्टार के तौर पर तो आपकी लाइफ बढ़िया है, ड्रीम लाइफ है, जो हर bhojpuri का जो लड़का होगा वो pawan singh की तरह अपनी प्रोफेशनल लाइफ चाहता होगा।
इसमें मैं सर दो बात बोलूंगा, दोनों बोलूंगा, हाँ भी नहीं भी। अब इसके आगे क्या बोला, हाँ भी है नहीं भी है।
रीजन
जैसे आपका इलेक्शन कैंपेन चल रहा था, इलेक्शन कैंपेन में आपके फैंस बहुत खुश थे, और ये मैं आपके लॉयल फैंस की बात बता रहा हूँ कि वो बहुत खुश थे कि भाई का घर बढ़िया चल रहा है, अभी साथ में आ रहे हैं, एक फैमिली के तौर पर जा रहे हैं।
हाँ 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 हाँ,
अभी कई लोगों ने कहा कि फिर आ, पूछेगा उनसे कि भैया से कि all is well.
All is well, ठीक है, ओके है सर।
आखिरी बार रोए कब थे आप?
और
आखिरी बार हम कब रोए थे याद नहीं है सर।
समय हो गया। भावुक होते हैं आप कि मन के मजबूत हैं?
बिल्कुल सर, सर इंसान हो। किसी किसी को लगता है कि ब-, पवन जी बड़ी बड़ी हार्ड है।
हाँ, मतलब दिखता ऐसा ही है लोगों को आपकी पर्सनैलिटी में, आपके स्टेटमेंट में, गानों में एक दबंगई दिखती है।
अरे बाप रे बाप, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ ये ज़रूर है, कोई अनजान कलाकार मेरे सामने बैठता है तो वो, अ, डरता है कि मैं हाय भी करने जाऊं कि नहीं, नमस्ते करने भी जाऊं कि नहीं, सर डांट देंगे, तो मैं खुद ही सामने चले जाता हूं। आइए बेटा, ये आपका सीन है, ये आपका सीन है, ये इसमें आपको बोलना है, मैं पीछे हूं, आप आगे हैं। सुबह से शाम जब हो जाता है सीन करते करते या डांस करते करते, जब शाम के वक्त जब वो आर्टिस्ट मेरे सामने बैठता है तो बोलता है सर सॉरी, मेरे मन में लोग पता नहीं क्या क्या भर दिए थे कि आप ऐसे हैं वैसे हैं, ऐसे करते हैं, बट आप जो लोगों ने बोला उसके उल्टे हैं सर आप।
तो आप जो लोग बोलते हैं उस पर आप अपना पक्ष क्यों नहीं रखते हो? क्योंकि आपको लेकर बहुत सारी बातें आती है। मैंने ही बहुत दो पॉडकास्ट किए जिस पे आपको लेकर बहुत लंबी लंबी चर्चाएं हुई और बहुत सारी बातें हैं। और उस एक साल से लोग मुझसे कह रहे थे कि आप पवन जी से कहिएगा कि वो अपना पक्ष क्यों नहीं रखते, क्योंकि कई बार बहुत लंबा खामोश रहो तो लोग उसे सच भी मान लेते हैं।
हाँ बिल्कुल।
सर चुप रहना भी एक जवाब होता है।
भगवान के घर में देर है पर अंधेर नहीं, और मैं हर बात का सफाई देना उचित नहीं समझता।
अंधेर नहीं है।
ठीक बात,
बस यही बात है सर।
ठीक है। आ, अभी आपने कहा कि गाने को लेकर अश्लीलता वाली बात थी, आप मानते हो कि भोजपुरी सिनेमा में अश्लीलता वाला है? एक दिन रवीश जी ने भी एक लंबा चौड़ा ट्वीट डाला था आपका और सारे सिंगर्स का कि देखो जी आठ आठ सौ मिलियन व्यू आते हैं, सात सौ मिलियन आते हैं, लेकिन कुछ गाना बना देते हैं। और भोजपुरी जो इतनी स्वीट सी लैंग्वेज है, प्यारी भाषा है, आ, वो केवल मार्केटिंग के नाम पर कुछ चल जा रहा है। अब क्योंकि आप बड़े स्टार हो गए, बॉलीवुड भी जा रहे हो, और अब भोजपुरी मतलब pawan singh है, तो कहते हैं ना बड़ा पद बड़ी जिम्मेदारी लेकर भी आता है। अब आपको लगता है कि वो सब ठीक था या अब कम से कम आगे थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत है?
सर बिल्कुल ध्यान रखने की ज़रूरत है। और अच्छाइयाँ बुराइयाँ हर लैंग्वेज के इंडस्ट्री में है, ऐसा नहीं है, लेकिन भोजपुरी पे एक ठप्पा लग गया है। ठप्पा तो लग ही गया है, बट देखिए सर गलतियां तो हैं।
हाँ, मतलब जैसे ये गाना था, बहिया में उठा के सैया मारला कचाकच, रात दिया बुता के पिया क्या किया। एक तो आपका वीडियो देखे मुसल, मुस्लिम आप बने थे, कोई कहा आप लग नहीं रहे आपके। <laughs>
सर। देखिए क्या है, इंसान की सोचने की भी एक नज़रिया हो सकती है। बहिया में कस के सैया मारे लगा कच कच, दूसरा वाला मेरा ही गाना है राते दिया बुता के पिया क्या क्या किया, ये तो क्वेश्चन किया ना उससे, ये राते दिया बुता के पिया क्या क्या किया, तो पिया तो मान लगी गोड़ो दबा सकेला, पिया सर में तेल भी लगा सकता है, पिया एक गिलास पानी भी ला के पिला सकता है। तो ये सोचने की ये है सर। रही बात अश्लीलता की, तो ये मैं ज़रूर बोलूँगा सर, इसमें, इसमें हम सबको बैठना चाहिए था कि हम अपने समाज को कैसे स्वच्छ करें, शुद्ध करें, साफ करें, ताकि हमारा भी नाम कोई सम्मान से ले। आज के समय में हम देखिए गाड़ी में आदमी बहुत फ्री महसूस करता है जब कहीं जाता है तो मोबाइल आदमी खोलता है तो यूट्यूब ऑन होता है, मंच पे कार्यक्रम चल रहा है, अपना स्टोरी निकाल देना है, लव स्टोरी उधर से और लव स्टोरी निकाल देना है। तो ये सब क्या है ना, देखिए अब क्या है ना, हम ये बात बोल रहे हैं तो हो सकता है कि हमको भी कोई जवाब दे, तो मैं तो जवाब नहीं दूंगा, बट मैं अपने भोजपुरी समाज को अपना परिवार समझता हूँ। इंडस्ट्री में जितने हमारे कलाकार हैं, तो <clears throat> इतना ज़रूर कहूँगा, लव है, प्यार है, मोहब्बत है, झगड़ा है, उसको खुद से क्यों प्रचार करना, मंच पे क्यों बोलना कि हमार तोहरा से बिगड़ गई, तो से हम सट गए नहीं, तो तुमसे हम दूर हो गए नहीं। इन सब चीज़ों से थोड़ा हम लोग दूर हटेंगे तो हो सकता है कि हम लोग भी साफ हों और हमारा भी नाम कोई सम्मान से ले।
कभी गूगल करते हो अपने आपको यूट्यूब पे? ये सब जब बवाल वाली खबरें आती है क्या चलता है मन में?
हम यूट्यूब देखते हैं सर, गूगल हमको चलाने नहीं आता।
तो यूट्यूब पे भी आपका तो आता होगा ना कि इससे बवाल हो गया, इसने आपके ऊपर ही बोल दिया, ये बोल दिया, आता नहीं यार कि यार मेरा काम देख लो, क्या मतलब यही सब चल रहा है।
हाँ। हाँ, ये तो ये है। मैं देखिए हमेशा कोशिश करता हूँ, जैसे
अब जैसे आपका स्त्री में गाना आया, कहीं से स्टेटमेंट आ गया कि इसका bhojpuri से कोई लेना देना नहीं है।
हम्म, नहीं नहीं, स्त्री टू में गाना आए, चाहे किसी भी हिंदी फिल्म में गाना आए, किसी भी लैंग्वेज में गाना आए, वो सर सिर्फ और सिर्फ सर bhojpuri का देन है।
हम्म,
bhojpuri मेरी माँ है। आज मैं जो कुछ भी हूँ bhojpuri से हूँ। कहीं भी बैठ रहा हूँ, कुछ भी कर रहा हूँ, कुछ भी करूँगा, कुछ भी किया, वो सिर्फ और सिर्फ bhojpuri का देन है।
सही बात है।
और एक बात आपने क्या बोला अभी?
अश्लीलता को लेके हम बात कर रहे थे कि अब आपको लगता है कि अब थोड़ा सा जिम्मेदारी बढ़ गई आपकी,
हाँ। बिल्कुल सर, बिल्कुल।
कि अब गाने में थोड़ा लिरिक्स ध्यान दे ले, क्योंकि अब pawan singh अब छोटा नाम नहीं रह गया। वो सत-, सत्तानवे में शुरू हुआ था तब लड़का था, उसके बाद लॉलीपॉप आया, इंटरनेशनल हिट बना, लेकिन अब pawan singh वो नाम है जो इंटरनेशनल स्टार भी है, bhojpuri को रिप्रेजेंट करता है।
अरे सर,
अगर साउथ में कोई बैठा तो bhojpuri मतलब pawan singh सबसे पहले सर्च करने पाता है।
सर रही बात अश्लीलता की, तो हम देखिए हमेशा कोशिश करते हैं, ठीक है मसाला चाहिए। कलाकार होता क्या है, जनता ने जब एक्टर बना दिया सिंगर से, तो एक एक्टर का मत, मतलब यही होता है कि अपने जनता को कभी हंसा दे, कभी रुला दे, कभी दौड़ा दे। कलाकार जब उसका हंस रहा है तो ऑडियंस हंस दे, रो रहा है तो ऑडियंस रो दे, मार कर रहा है तो वो भी एनर्जी में आ जाए। तो हम हमेशा से चाहते हैं सर कि हमारा bhojpuri का लेवल बढ़े, लेकिन अकेला pawan singh नहीं कर सकता है। कोशिश कर सकता हूँ बट अकेले नहीं संभव है।
तो कोई कहावत है ना कि हम सुधरे जग सुधरा। आप pawan singh कह सकते हैं कि अब हम जो कोई भी गाना जो हमारी इंडस्ट्री खराब करेगा,
अच्छा मान लो हम सुधरे के कोशिश करें, हमारे कोनो गड्ढा में ढकेल देवे तो फिर हम कहाँ जाएंगे, ये भी तो देखना है सर।
हाँ राजा ही बन के रहना है।
राजा मैं क्या हूँ सर, bhojpuri का ऑडियंस राजा है, रियल राजा, रियल स्टार, रियल शेर हमारी ऑडियंस है, हमारी जनता है।
हाँ, bhojpuri सबसे बड़ा स्टार कौन है?
हैं
bhojpuri इंडस्ट्री सबसे बड़ा स्टार कौन है?
bhojpuri कलाकार में ये मिश्रा जी रहा पानी पिए दाम के।
हाँ। <laughs>
अभी रनिंग में पूछ रहे हैं या पहले की बात पूछ रहे हैं?
हाँ हाँ, रनिंग में, अभी अभी मौजूदा दौर में, मौजूदा दौर में भोजपुरी का सबसे बड़ा स्टार कौन
भोजपुरी का सबसे बड़ा स्टार केकरा के बोले हम? हमार जौन अभी ये भैया तू बड़ी फसावत हो हमके।
है? इतना का <laughs> इतना काहे सोच रहे हो, दिल का बात कह सकते हो आप?
दिल का बात देखिए,
वही शाहरुख खान से किसी ने पूछा, शाहरुख खान से किसी ने पूछा कि आ, आपके बाद कोई सुपरस्टार हो, कहे नहीं, I am the last of the star, मेरे बाद इतना बड़ा स्टार कोई नहीं हुआ, शाहरुख खान ने कह दिया और लोग मानते भी हैं।
देखिए, हाँ सर मैं वैसा इंसान नहीं हूँ। हाँ नहीं नहीं नहीं, नहीं अभी पूरा करने दीजिए मुझे।
चलो फिर से क्वेश्चन घुमाते हैं।
ये हाँ जो है सो मैं बोलता हूँ, ये मैं कभी नहीं बोल सकता कि मैं स्टार हूँ तो मैं ही लास्ट हूँ, मेरे बाद कोई नहीं आएगा।
हाँ,
नहीं सर, भगवान करे कि हमारे रहते में ही कोई भाई मेरा स्टार आए जो हमसे बड़ा स्टार हो।
अभी सबसे बड़ा स्टार कौन?
और इधर बीच का रनिंग जो हमने कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू देखा था अपने भाई हमारे परम मित्र हैं दिनेश लाल यादव जी, भोजपुरी इंडस्ट्री में हमारे सबसे अच्छे दोस्त हैं दिनेश जी, निरहुआ जी।
निरहुआ जी,
तो मुंबई में किसी स्थान पे वो अपना गाना शूट कर रहे थे और किसी यूट्यूबर भाई या मीडिया से ही कोई भाई ने पूछा कि फलानवा ये बोल रहे हैं, फलानवा ये बोल रहे हैं, तो मेरे भाई ने बोला कि एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर ये मेरे नाम से बुक है, इसको छोड़ के बात करो। तो ये रियल है, ये फैक्ट है सर कि हमारे दौर में अगर कोई सिल्वर जुबली फिल्म दिया है तो उस आर्टिस्ट का नाम है, उस स्टार का नाम है जुबली स्टार दिनेश लाल यादव।
बड़प्पन है तो आपका, ये आपका बड़प्पन है, क्योंकि हमने जितने से जितनों से बात की वो आपको पसंद करते हो नापसंद करते हो, लेकिन जब हमने पूछा भोजपुरी का सबसे बड़ा स्टार कौन है तो उन्होंने कह दिया, दबी जुबान में कहा, लेकिन कहा कि नहीं अभी आज के दौर में pawan singh का कोई सानी नहीं।
बिल्कुल सर,
मनोज तिवारी जी ने भी ये बात हमारे यहाँ कही और भी कई स्टार से उन्होंने बात कही। हालांकि आपके एक परम मित्र हैं खेसारी जी,
मेरे भाई हैं।
हाँ।
और pawan singh का जहां नाम आए वहां खेसारी ना हो ऐसा हो नहीं सकता।
खेसारी लाल यादव मेरे मित्र नहीं हैं, खेसारी लाल यादव हमारे छोटे भाई हैं।
छोटे भाई आपको भैया कहते हैं। हमने खेसारी से पूछा, पॉडकास्ट हमारा, हमने कहा क्या रिश्ता है आपका पवन जी से? कहे बाली और सुग्रीव वाला रिश्ता है। <laughs>
हाँ सही है। मैं थोड़ी देर वो पॉडकास्ट आपका देख, देखा था शायद, पता नहीं क्या क्या बोल रहा था कि
पवन भैया से अच्छा हमने बॉडी बनाया, पवन भैया से अच्छा डांस सीखा, पवन भैया से अच्छा हमने एक्टिंग सीखा, उसके बाद मैं उनके सामने गया बैठा। ये उन्होंने हमसे कहा था, हमने उनसे पूछा था कि आपने, हाँ <laughs>
हाँ, इंडस्ट्री का जो राजा है, मैंने उससे ये किया,
राजा को राजा से नहीं लड़ना चाहिए, तो हमने कहा आपने अपने आप को राजा मान लिया। हमने उनसे सवाल ये पूछा था कि आपने pawan singh से इसलिए तो लड़ाई नहीं की क्योंकि वो बड़े थे, जब बड़े आदमी से लड़ो तो बराबर हो जाता आदमी, क्योंकि तुलना बराबर शुरू आती है, तो उस कंट्रोवर्सी का फायदा हुआ। तो उन्होंने कहा नहीं ऐसा नहीं था, पवन भैया को मानता बहुत हूं मैं, लेकिन मैंने पवन भैया से पहले अच्छी बॉडी बनाई, उनसे अच्छा मैंने डांस करना सीखा, उनसे अच्छा मैंने एक्टिंग करना सीखा, और उसके बाद राजा टू राजा हो गया।
तो देख के ही ना बनाए हो। पैदा होते ही तो pawan singh pawan singh नहीं बन गया, हम भी किसी को सोचे होंगे। तो ठीक है, खेसारी क्या है ना, तनी बोलेला ज़्यादा, तो क्या है, जो भी है छोटा भाई है, अगर उसको दो बात बोल के खुशी मिलती है कि मैंने पवन भैया से बढ़िया बॉडी बनाया, सिंगिंग का बात किया, एक्टिंग का बात किया,
बिल्कुल।
अच्छी बात है ना। भगवान करें कि तुम हर किसी से अच्छा करो, pawan singh क्या सबसे अच्छा करो। रही बात इंडस्ट्री की, राजा कौन है, क्या है क्या नहीं, कौन कौन सा स्टार है, कौन सुपरस्टार है, कौन पावर स्टार है, कौन जुबली स्टार है, ये तो हमारी जनता के हाथ में है सर।
हाँ। <laughs> भैया भैया।
ना हालांकि उन्होंने आपको भैया भैया पूरे पॉडकास्ट में रखा।
खुद से क्यों बोलना कि मैं कौन सा स्टार हूं, मैं किस पद पे हूं।
हम्म,
अब आप अमिताभ बच्चन जी के सामने बैठेंगे और उनसे पूछेंगे कि सर आपका शुभ नाम, तो वो क्या बोलेंगे कि जी सर मैं महानायक अमिताभ बच्चन बोल रहा हूँ। ये तो नहीं निकलेगा मुंह से। वो महानायक हैं हमारे देश के, ये हम बोलते हैं, दुनिया बोलती है। हम क्यों बोलेंगे कि मैं पावर स्टार, जी सर मैं पावर स्टार pawan singh हूँ। कौन सा कलाकार कौन सा स्टार है ये दुनिया बनाती है, हमारी जनता बनाती है। तो वो जनता के ऊपर ही छोड़ दीजिए कि कौन कलाकार कौन सा स्टार है।
एक बड़ा अच्छा शेर।
रही बात वो बोलता है कि मैं ये किया वो किया।
तो जी बहुत अच्छा इंटरव्यू था। अब खेसारी भैया की बातें शुरू हो गई हैं और मेरी कैपेसिटी भी ख़त्म हो गई है वीडियो शूट करने की, क्योंकि बहुत पेट में बहुत दर्द हो रहा है, तबीयत बहुत ख़राब सी हो रखी है। तो अच्छा लगा इंटरव्यू। हाँ ये बात सच है कि देखो जो भी बंदा अपनी तारीफ खुद नहीं करता, और खेसारी भैया ने उस पर्पस के लिए भी, और इन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट भी करी है कि जब मैं पैदा हुआ था तो मैं pawan singh के नाम से पैदा नहीं हुआ था, मैंने भी किसी को देख के अपने आप को वैसा ढाला है। तो खेसारी भैया शरेआम बोलते हैं।
कि मैंने पवन भैया की तरह बॉडी बनाई है ना, वो इंस्पायर होता है हर कोई किसी ना किसी से। तो उसमें उन्होंने कुछ गलत नहीं कहा, पवन भैया ने कुछ गलत नहीं कहा, दोनों आप अपनी जगह सही है। लेकिन जो बीच के ये खुराफाती बच्चे हैं ये थोड़ा गड़बड़ कर रहे हैं चीज़ें। और इनका सुग्रीव और बाली जैसा रिश्ता है, ये खेसारी भैया हर पॉडकास्ट में कहते हैं और यहाँ पे भी शुभांकर ने भी कह दिया, पॉडकास्ट में भी कहा था उन्होंने। तो बहुत अच्छा है इंटरव्यू। और इन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में ये कहा कि मैं अपनी पर्सनल लाइफ से खुश हूँ भी और नहीं भी हूँ। तो मतलब कुछ ना कुछ तो अभी भी गड़बड़ चल रही है जिससे पवन भैया सेटिस्फाई नहीं है। इनकी माँ बच्चे को लेके बहुत इमोशनल हो जाती हैं कि मतलब है ना, पोता या पोती हो जाना चाहिए ताकि मैं उनको खिला सकूं। हर किसी के अरमान होते हैं। तो मुझे अच्छा लगा ये वीडियो, आप लोग कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। आप लोगों की डिमांड फिर मैं लेके आ गई हूँ, अब आप लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि इस वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। तो फिलहाल मैं इस वीडियो को यहीं करती हूँ ख़त्म, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Tata bye bye.